दोस्तों क्या आप जीतना चाहते हो एक AMD का ग्राफिक्स कार्ड या फिर गेमिंग कैबिनेट नहीं तो यार एक अच्छा सा गेमिंग मेकेनिकल कीबोर्ड और भी बहुत सारे प्राइस है तो अगर आप इन में से कोई भी प्राइस जीतना चाहते हो इस वीडियो को पूरा ए स्वागत है अब आरम करते हैं तो पहले डिसाइड हुआ था कि हम कुछ गिफ्ट वगरा नहीं दे पाएंगा ऑफकोर्स ही बात है क्योंकि तभी स्पॉंसर नहीं थे लेकिन अब एक्चुली 5-6 स्पॉंसर ने पूल इन किया हुआ है तो हम एक्चुली कुछ बहुत अच् गेमिंग स्ट आफ वार्स में पाटिसिपेट कर सकते हैं तो सबसे पहला जो हमारा स्पॉंसर है वो है एमडी और वो कॉंट्रिबूट कर रहे हैं एमडी के आरेक्स 550 ग्राफिक्स कार्ड के साथ काफी बढ़ी है ग्राफिक्स कार्ड है यार यह और इसके साथ अगर आप मॉनिटर यूज करते तो आपको और भी ज्यादा मज़ा जाएगा और उपर से मदेदार बात यह है कि यह जो ग्राफिक्स कार्ड है वो एक्चली जीडी 1030 से ज्यादा फास्ट है अब बढ़ते हमारे अगले स्पॉंसर की तरफ जो कि है गेम डियास तो गेम डियास अगर तो वो भी दे रहें आपको एक गेमिंग केस और अगले स्पॉंसर है रेड गियर तो वो विनर्स को प्रोवाइड करेंगे अपने गेमिंग के हैडसेट मेकैनिकल कीबोर्ड माउस पैड और वायरलेस गेम पैड और फाइनली जो हमारे लास्ट पॉंसर है वो है जैन्यवन की.in अब अगर आपको नहीं मालु में कि जैन्यवन की.in क्या है तो आप आई बटन पर क्लिक कर सकते हो वहाँ पे आपको पूरे डीटेल में बता दिया जाएगा कि यह साइट क्या क्या करती है बेसिकली आपकी जो विन्डोज की OEM की होती है या फिर डीटेल की होती Tech Dreams, PC वाले, All Trigger, Tech Face, The Tech Nation और Tech Frame तो दोस्तों इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ना इनके चैनल की लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है अब देखो यार अगर आपको इंपोर्टन अपडेट मिस नहीं करना चाहते हो ना तो बिल्कुल आपको साथो चैनल को स साथ चैनल के नाम बताए उनके उपर होंगे इसलिए आपको साथो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा तो इस सेटप वोर्ट में चार केटेग्रीज है सबसे पहला है अपको अपने PC सेटप का 30 सेकेंड वाला वीडियो बनाना होगा फिर बाद में आपको CPU-Z का एक स्क्रि के लिए भी आपको 30 सेकेंड का वीडियो बनाना होगा अपने सेटप का और फिर बाद में वही सेम आपको CPU-Z और GPU-Z की स्क्रिंशॉट सेंड करने होंगी और साथ में 3DMark Fire Strike का स्कोर भी आपको अटेच करना पड़ेगा अब बात करते वेल्यू फर मनी गेमिंग PC के तो यह पर सिर्फ आपको अपने PC का 30 सेकंड वाला वीडियो सेंड करना है और फिर बाद में साथ में CPU-Z और GPU-Z के स्क्रिंशॉट्स तो यह तो हो गया कि आपको कैसे पाडिस्पेट करना है अब आप अगर पाडिस्पेट करना चाहते हो तो जितनी भी चीज़ें यहां पर डिसक जंका या फिर doubts रह गई है तो मैं description में सभी information को provide कर दूँगा तो best of luck guys और अब मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye